नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। लगातार लोकसभा चुनाव के दौरान कभी चुनाव आयोग पर तो कभी ईवीएम पर सवाल उठाने वाले विपक्ष को पहले ही चुनाव आयोग ने दी नसीहत। और आपके लिए बता दें कि चुनाव आयोग की नसीहत जो Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए भी दी गई थी और उसी के कारण यानी कि जो पत्र भेजा गया था चुनाव आयोग को मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से, और अब यानी कि उस तमाम मांगों को जो है वो खारिज कर दिया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जिस पर आज बौखलाहट सामने आई है फिर एक बार मल्लिकार्जुन खड़गे की। और मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि मैं आज स्वीकृति के कारण पूछने के लिए फिर से एक बार इलेक्शन कमीशन के लिए पत्र लिखने जा रहा हूं, लेकिन मैं वहां से यानी कि चुनाव आयोग से पहुंचने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो नहीं, प्रेस को जारी नहीं करूंगा। यानी कि जो पत्र में चीजें मल्लिकार्जुन खड़गे लिखकर इस बार चुनाव आयोग के लिए भेजना चाह रहे हैं, उन्हें वो प्रेस रिलीज में नहीं देना चाह रहे हैं। आखिरकार इस तरीके की क्या और कौन सी मांगे रहने वाली है मल्लिकार्जुन खड़गे की। दरअसल आपके लिए बता दें कि आज जिस तरीके से बयान जब मीडिया ने पूछा मल्लिकार्जुन खड़गे से कि जो पत्र आपने इलेक्शन कमीशन के लिए दिया उसे रद्द कर दिया गया है, और उसको लेकर पहले ही इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि वोटर्स को गुमराह करने की कोशिश ना करें। ये बड़ी बात जो है वो कही गई थी Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से इलेक्शन कमीशन के द्वारा। जिस तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे और तमाम राजनीतिक पार्टियां लगातार चुनाव आयोग की तरफ से जारी आंकड़ों को लेकर सवाल उठा रहे हैं। दरअसल ये मामला तब शुरू हुआ जब इलेक्शन कमीशन की तरफ से दोनों चरणों के जो आंकड़े हैं वो प्रसारित किए गए, जिसके बाद Congress पार्टी के अध्यक्ष Congress पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और उनके साथ India गठबंधन के तमाम बड़े नेता बार-बार ये आरोप लगाते रहे कि वोट प्रतिशत की जानकारी देने में गड़बड़ी हो रही है। इस मामले में अब चुनाव आयोग की तरफ से भी एक बड़ा पत्र जो है वो खड़गे यानी कि Congress पार्टी के प्रेसिडेंट को लिखा गया और चुनाव आयोग ने वोटर टर्न आउट की अनियमितताओं को आरोप को खारिज कर दिया और Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को नसीहत भी दी और ये तक कहा कि ऐसे बयानों से बचना चाहिए मल्लिकार्जुन खड़गे को। और चुनाव आयोग की तरफ से कहा गया कि इंडी गठबंधन के दलों द्वारा वोटर्स टर्न आउट का सार्वजनिक पत्र के अंश मतदाताओं में कंफ्यूजन पैदा करने का काम कर रहा है और जिस तरीके से लगातार विपक्ष जो है वो लोगों को यानी कि मतदाताओं को गुमराह कर रहा है, जिसके बाद मल्लिकार्जुन मल्लिकार्जुन खड़गे ने जो है वो पूरी विपक्षी पार्टियों का मुद्दा उठाया और इसी के बाद जो है वो उन्होंने टर्नआउट के आंकड़े जारी करने में देरी क्यों की गई, इसमें धांधली हो रही है। प्रधानमंत्री Narendra Modi से लेकर देश के गृह मंत्री Amit Shah के ऊपर आरोप लगाते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने चुनाव आयोग के लिए पत्र लिखा था, जिसका जवाब तो दिया ही गया चुनाव आयोग की तरफ से, पर इसी के साथ नसीहत भी दे दी। यानी कि जो मल्लिकार्जुन चाह रहे थे वो तो हुआ नहीं, और इसीलिए मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से आज फिर एक बार ये बात कही गई है कि जिस तरीके से जो नसीहत दी गई है चुनाव आयोग की तरफ से, इस पर वो फिर एक बार चुनाव आयोग को पत्र लिखेंगे। देखिए, लोकसभा चुनाव के चरण की अगर हम बात करें तो तीन चरण पूरे हो चुके हैं। अगला चरण जो है वो आने वाले सोमवार को देश में होना है। चौथे चरण की वोटिंग होने जा रही है, पर आज भी विपक्ष कहीं ना कहीं चुनाव आयोग को लेकर सवाल उठाता है। अब दो तरीके की चीजें जो हैं वो इंडी गठबंधन के नेता इस समय पर बोलते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ ऐसे नेता हैं जो ये कह रहे हैं कि चार जून को Modi सरकार जा रही है और इंडी गठबंधन की सरकार बन रही है। वहीं दूसरी तरफ यही पार्टियां जो ये कहती हैं कि इंडी गठबंधन चार तारीख को आ रहा है देश में, वही जो है वो वोटर टर्नआउट को लेकर सवाल उठाती हैं, वही ईवीएम को लेकर सवाल उठाती हैं, और वही पार्टियां जो हैं वो ईवीएम वीवीपैट को लेकर भी सवाल करती हैं। यानी कि दोहरा रवैया जो है वो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग को लेकर, ईवीएम को लेकर और ईवी, ईवीएम यानी कि वीवीपैट को लेकर ये तमाम राजनीतिक पार्टियां उठाती हुई नजर आ रही हैं। और देखिए, अब पहले ही चुनाव यानी कि अब चुनाव आयोग ने पत्र में पहले ही कह दिया है कि मतदान प्रतिशत जारी करने में कोई देरी नहीं हुई है। ये सीधी सीधी बात जो है वो चुनाव आयोग की तरफ से पहले ही बता दी गई है और पहले भी ऐसे ही मतदान प्रतिशत अपडेट होता रहा है और आज भी ऐसे ही मतदान के वोट प्रतिशत को पेश किया गया है। और इसी तरीके से यही तकरीब यानी कि यही तकनीक जो है और इसी तरीके से काम 2019 में भी हुआ, 2014 में भी हुआ और 2009 के जो लोकसभा चुनाव थे वहां पर भी इसी तरीके से मतदान प्रतिशत जारी किया गया। और अब आज भी यानी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भी मतदान प्रतिशत जारी करने में कोई देरी नहीं हुई है, क्योंकि सीधा बात जो है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से कही गई है कि पहले भी ऐसे ही मतदान प्रक्रिया अपडेट होता था। वोट एंड टर्नआउट ऐप पर मतदान प्रतिशत लगातार अपडेट होता रहता है। मतदान प्रतिशत के अंतिम आंकड़े मतदान के दिन यानी कि शाम सात बजे के बाद और कई जगहों पर उसके बाद भी बढ़ते हैं। और इन्हीं आंकड़ों को लेकर सिर्फ Congress पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सवाल इसीलिए उठाया क्योंकि सिर्फ सवाल उठाने वाले आंकड़ों को लेकर सिर्फ Congress पार्टी ही नहीं या Congress के नेता ही नहीं, बल्कि इसके साथ तमाम और राजनीतिक नेता थे जो कि इंडी गठबंधन का हिस्सा भी हैं, जिसमें एक mamata banerjee का नाम भी आता है जो कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं। वो तो ये तक आरोप लगा चुकी हैं कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो प्रतिशत डाला गया है, आंकड़े डाले गए हैं, वो कहीं ना कहीं BJP के इशारे पर चुनाव आयोग की तरफ से आंकड़े पेश किए गए हैं। और इसी तरीके से कई बार सवाल जो है वो इलेक्शन कमीशन को लेकर इन विपक्षी पार्टियों के द्वारा उठाया गया है और ये आरोप तक लगाए जाते हैं। यानी कि अगर अखिलेश यादव की बात करें, जो अभी कुछ दिन पहले तक ये कह रहे थे कि देश में ईवीएम नहीं बल्कि बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए, पर आज जब पहले ही चुनाव आयोग के जो अध्यक्ष हैं, यानी कि अगर हम करें राजीव कुमार की बात, तो वो कह चुके हैं कि चुनाव आज जो है वो अभी और आने वाले सालों में सिर्फ ईवीएम से ही होंगे। तो जब अब इलेक्शन कमीशन हर बात का जवाब दे रहा है और कभी ना कभी यही राजनीतिक पार्टियां कभी कहती हैं कि ईवीएम खराब है, ईवीएम हैक हो गया, या फिर अखिलेश यादव ये तक कह देते हैं कि ये BJP यानी कि चुनाव आयोग जानबूझकर गर्मियों में चुनाव करा रही है। देखना अहम रहेगा क्योंकि इस बार का लोकसभा चुनाव काफी ज्यादा दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। तीन चरण की वोटिंग देश में हो चुकी है, जिस पर प्रधानमंत्री Narendra Modi हर जगह अपनी जनसभाओं में इस बात को दोहरा रहे हैं कि इस बार 400 पार एनडीए जा रहा है और सरकार में यानी कि सत्ता में वापसी Modi सरकार कर रही है। तो वहीं विपक्ष का ये नारा है कि अगर इस बार BJP यानी कि Modi सरकार सत्ता में आती है तो देश से संविधान खत्म हो जाएगा, लोकतंत्र खत्म हो जाएगा। तमाम इस तरीके के बयान जो है वो एक दूसरे को लेकर राजनीतिक पार्टियां इस समय पर करती हुई नजर आ रही हैं। पर आंकड़े और रिजल्ट तो 4 जून को आने वाला है और देखना अहम रहेगा कि आखिरकार इस बार प्रधानमंत्री का ताज सजेगा किसके सर पर, जो जनता के आशीर्वाद पर भरोसा बनाए बैठे हैं यानी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi. क्या फिर एक बार मिलेगी उन्हें पीएम की गद्दी, या फिर वो विपक्ष जो कभी राम मंदिर को लेकर सवाल उठा रहा है और कभी ये कहता है कि आज अगर सरकार Modi की बन रही है तो वो सिर्फ ईवीएम की वजह से ही बन रही है। इसी तरीके के कई बार आरोप जो है वो विपक्षी पार्टियां आज सत्ताधारी पार्टी यानी कि सरकार पर लगाती हुई नजर आ रही हैं, जैसे कि भारतीय जनता पार्टी। वहीं अगर बात करें अलग-अलग राज्यों की तो देखिए कई राज्यों में काफी ज्यादा सीटों पर चुनाव हो चुके हैं, जिसमें से अगर अधिकतर सीटों की बात करें तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु जैसे राज्य जहां पर विपक्ष लगातार मजबूत, मजबूती से लड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और वहीं BJP का कहना है कि यहां से क्लीन स्वीप कर कर जीतेगी BJP, चाहे फिर वो उत्तर प्रदेश की 80 सीटें हों या फिर बिहार की 40 या फिर बंगाल की 42। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।